हालो मैं हूँ शालनी हबलीकर और मेरी चैनल में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं एक्स्प्रेंट कर रही हूँ आप लोगों को हिंदी निबंद लेखन निबंद का नाम है यदी मैं कभी होता तो इसके पहले भी मैंने बहुत सारे लेसन्स और निबंद लेखन, पत्र लेखन सब मैंने अप्लोड किये हुए हैं मेरे वीडियो अगर आज आप पैली बार मेरा चैनल देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे वीडियो नहीं देखे तो सबसे पहले मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा बेल का आइकन टैप कीजिए ताकि जो मेरे अगले वीडियो जाने वाले हैं वो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा ठीक है और लाइक कीजिए मेरे वीडियो को और कमेंट बॉक्स में कमेंट दे है निभंदलेखन यधी में कवी होता यधी में कवी होता जे न देखे रवी वो देखे कवी रवी की किर ने एक सीमा तक जाती है लेकिन कवी की विचार शक्ती उसके भी परे दुनिया की किसी भी छोर तक जा सकती है कवी की बातों का किसी को बुरा नहीं लगता कवी एक मार्मिक और व्यंगात्मक धंग से पूर्ण चीजों को रखता है जिने दिल और दिमाग दोनों ही हस्ते हस्ते स्वीकार करते है इसमें तिरसकार की कहीं नहीं जाता आता ऐसे बहुत सारे कवियों ने इन गुणों का उपियोग करके पूरे मानो समाज की सेवा की यदि में कवी होता तो अटल जी के जैसे ही सपने देखते देखते देश की भलाई करते हुए परधान मंत्री बन जाता और कठोर निर्णे लेने की क्षमता होने के बावजूद हमेशा नरम दिल का कवी ही कहलाता यदि में कवी होता तो समाज के हर अच्छे बुरे कर्मों को कविता के त्वारा आसानी से दुनिया के सामने ले आता एक मा की ललकार को सब के सामने लाता एक बेटी के पुकार की तड़प का एहसास अपनी कवीता में से लोगों तक पहुँचाता किसान जो हमारा अन्न दाता है उसका परिवार भूखा सो रहा है उस किसान की पीड़ा मैं अपनी कवीता के द्वारा दुनिया को सुनाता यदि में कवी होता तो व्यंग कवीता लिखकर लोगों को हसाता और जीवन का संदेश भी देता तो इस तरह से यदि में कवी होता का निबंद मेंने लिखा हुआ है आप लोगों को बहुत अच्छा लएगा और दो तिन बार आप लिखकर निकालिए ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस होजाए ठीक है तो चलो फिर मिलते हैं बहुत जल्दी ही अगले वीडियो में आपकी पढ़ाई के लिए आप लोग को all the best, stay home, stay safe, bye bye, good night